बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। In Kitchen with Hania में आज हम बनाएंगे stuffed mushrooms, यानी कि भरे हुए मशरूम। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक फ्राई पैन लेंगे और उसमें टू टेबलस्पून हम ऑयल ऐड करेंगे और फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। जैसे हल्का गर्म होगा ऑयल तो हम इसमें एक बारीक कटी प्याज डालेंगे और इसे हम एक से डेढ़ मिनट के लिए हल्का सा फ्राई करेंगे। और साथ में हम लहसुन के तीन जवे मैंने बारीक काट लिए उसे डालेंगे और इसे भी हल्का सा हम फ्राई करेंगे। मशरूम मैंने थोड़ी सी इसमें खाली किया ताकि हम अच्छे से इसको भर सकें, तो आप इसको वेस्ट ना कीजिए, आप इसको इसमें मसाले में डालें, इसका अच्छा फ्लेवर आएगा। तकरीबन दो मिनट फ्राई हो गए हैं प्याज। अब हम इसमें शिमला मिर्च ऐड करेंगे। मैंने बारीक कटी शिमला मिर्च जो है हाफ़ ली है और इसमें अब हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक का भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखें। मैंने हाफ़ टी स्पून ली है काली मिर्च और हाफ़ टी स्पून लिया है नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और तकरीबन इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। और जैसे ये फ्राई हो जाएगा हम चूल्हा बंद कर देंगे और इसे दस पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम एक बाउल में दो अंडे लेंगे, उसे अच्छे से हम फेंट लेंगे और उसके अंदर जो हमने मसाला फ्राई किया था उसे डालेंगे। और In Kitchen with Hania की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ओरिगेनो डालेंगे वन टीस्पून और फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से, आप थोड़ी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं हाफ़ कप ले रही हूँ। और इसे हल्के हाथ से हमने मिक्स करना है ताकि चीज़ जो है वो टूटे ना, हल्के हाथ से कीजिए।
मशरूम मैंने आधा किलो लिए थे, उन्हें मैंने अच्छे से छील लिया और अंदर से खाली कर लिया। और मैंने एक ट्रे ली है, बेकिंग ट्रे पे मैंने बटर पेपर लगाया है और उसके ऊपर मैंने मशरूम को एक तरतीब से रख दिया। अब उसके अंदर हमने जो मसाला तैयार किया था और जो चीज़ जिसमें डाली थी वो इसके अंदर भरेंगे। चम्मच के साथ आराम से आप एहतियात के साथ भरें और एक एक करके हम सारे मशरूम जो है फिल कर लेंगे और फिर इसे हम बेक करने के लिए रख देंगे। एक मरतबा आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने बच्चों को बना के दीजिएगा। ये एक हेल्दी फूड है और बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल आसान है। इंशाल्लाह आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। मशरूम जो है सारे भर चुके हैं, अब हम इन्हें बेक करते हैं। बताना भूल गई, हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया जो है उसको बारीक बारीक काट के ऊपर डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा। और फिर हम इसे ओवन में रखेंगे। मैंने ओवन प्रीहीट कर लिया था 190 पे और हम इसे 20 से 25 मिनट के लिए बेक करेंगे। आप चेक कर लीजिएगा 20 या 25 मिनट। फाइनल लुक इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी और आप इंशाल्लाह ज़रूर ट्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कि अंदर से भी एकदम परफेक्ट जो है बेक हो चुका है। In Kitchen with Hania से अगली रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।